देखिए इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, a traffic signal board indicating school ahead. आपने इस तरीके का बोर्ड जो है वो देखा होगा कि कैसे जो स्कूल के आगे लगे रहते हैं कि बच्चे आगे हैं तो थोड़ा धीरे चलो या कुछ इस तरीके का। तो जैसे ये ट्रैफिक signal board है, देखिए कुछ इस तरीके का है, है ना, इसको बना लिया हमने। ओके, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे? स्कूल अहेड, स्कूल अहेड, ठीक है, ओके। अब ये क्या कह रहा है कि इज एन equilateral triangle. कैसा ट्रायंगल कह रहा है आपका? equilateral triangle है विद साइड ए है। साइड क्या है इसमें? ए है। equilateral triangle को लेकर के कॉन्सेप्ट चैप्टर सिक्स से ही हमारा क्लियर है कि जो equilateral triangle क्या होता है, उनके सारे साइड इक्वल होते हैं। तो अब साइड ए है तो सबके ए हो जाएंगे, ये भी ए हो जाएगा हमारा, ये भी ए हो जाएगा और ये भी ए हो जाएगा, मतलब सारे के सारे साइड क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे आपके, ठीक है। Find the area of the signal board, मतलब जितने में ये लिखा गया है उसका एरिया क्या होगा। Signal board using Heron's formula, इसमें हमें heron's formula ही यूज करना है। If its perimeter is 180 centimetre, अगर इसका पेरीमीटर क्या है 180 सेंटीमीटर है। अब देखिए यहाँ पर हमें स्टार्टिंग में पहला क्वेश्चन ऐसा मिल गया कि जैसे हम जानते हैं कि साइड हमें Given हो तब एरिया फाइंड करते हैं, लेकिन यहाँ डायरेक्ट साइड नहीं Given है बल्कि पेरीमीटर Given है, तो बिना साइड के लेकिन हम heron's यूज कर नहीं सकते हैं, तो पेरीमीटर की मदद से पहले हम साइड फाइंड करेंगे, ठीक है। What will be the area of the signal board, मतलब इसका एरिया क्या होगा। तो सबसे पहले हमें पता है अगर heron's formula का ही यूज करना है, दूसरा कुछ हम यूज कर नहीं सकते, तो उसके लिए क्या है कि हमें ये ए जो है वो पता होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए जो Given है, जैसा कि बताया आपको, हमेशा बताता हूँ कि हमेशा जो Given होता है उसकी मदद से हम अपने क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। देखिए तो जो Given है, देखिए Given है हमारा, क्या Given है कि A B B C and A C equal to A, side of, side of equilateral triangle, equilateral triangle क्या है हमारा ए, ए है Given, ठीक है। अब पेरीमीटर क्या Given है, perimeter of, perimeter of equilateral triangle, क्या है perimeter of equilateral triangle? 180 centimetre, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर perimeter of equilateral triangle, ये ना करीब हम थर्ड फोर्थ क्लास से हम पढ़ते आ रहे हैं। बेसिक आइडिया जो perimeter को लेकर के यही है कि सारे साइड कोई भी पॉलीगन हो या सर्कल में तो टू पाई आर फार्मूला हो जाता है, कोई भी पॉलीगन हो तो उनके सारे साइड अगर Given है तो सबको जोड़ दीजिए आ जाएगा। लेकिन सबका फिर अपना एक पर्टिकुलर फार्मूला भी हो जाता है। जैसे इसका अगर equilateral triangle की बात करें तो आपके माइंड में आ चुका होगा कि इसका फार्मूला होता है थ्री इंटू साइड, क्या होता है? थ्री इंटू साइड, ठीक है। ये कितना है हमारा 180। तो जिस साइड की बात कर रहे थे अब वो क्लियर दिख रहा है, जो यहाँ से अगर हम साइड फाइंड कर सकते हैं 180 अपॉन ये थ्री मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई में इसके तो इधर डिवाइड में आ जाएगा, तो ये अगर हम कैंसिल करेंगे तो ये क्या हो जाएगा 60। मतलब अगर हम इन ऑल बात करें तो साइड क्या हो गया 60 सेंटीमीटर हो गया आपके, ठीक है। अब हमें साइड मिल गया, तीनों के तीनों साइड पता होना चाहिए तभी तो A plus B plus C का यूज कर सकते हैं। तो तीनों सेम ही है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे देखते हैं heron's formula यूज करने के लिए एस पता होना चाहिए। जैसे कि फर्स्ट पेज में ही हमने फॉर्मूला देखा था, पहले S equal to A plus B plus C upon two था, देयर आफ्टर वो फॉर्मूला था मेन वाला। तो ठीक है, पहले हम एस फाइंड करते हैं, ठीक है। तो एस फाइंड करने के लिए क्या है हमारे पास, A plus B plus C upon two, तो तीनों के तीनों सिक्सटी है, तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ sixty plus sixty plus sixty upon two, ठीक है, डन। तो ये क्या हो जाएगा हमारा one eighty upon two, cancel होके क्या हो जाएगा 90 हो जाएगा, ठीक है बच्चों। ये सिर्फ 90 है, ध्यान दीजिएगा, एस जो है हमारा वो 90 है, ना कि डिग्री मत लिख देना, ठीक है, कई बार ऐसी गलतियां हो जाती है। तो इस तरीके से एस फाइंड हो गया। अब हम एरिया ऑफ heron's formula का, ट्रायंगल का एरिया फाइंड करने का लिए हम यूज कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट पेज में। तो अगर हमें area of triangle ABC find करना है बाय heron's formula स्पेशली, तो क्या हो जाता है हमारा formula, S into S minus A, S minus B, S minus C, यही है फॉर्मूला, ठीक है। एस तो हमें मिल गया ना, क्या है एस हमारा, अभी फाइंड किया जस्ट हमने, 90 है हमारा, ठीक है, डन। फिर एस माइनस ए क्या हो जाएगा, लिख लेते हैं, अगली बार से हो सकता है एक दो क्वेश्चन बनाने के बाद इन चीज़ों को डायरेक्ट कर देंगे, क्योंकि तब आपकी समझ डेवलप हो जाएगी। अभी फिलहाल पूरे करके लिख लेते हैं। तो 90 माइनस सिक्सटी, ये भी हमारा ना S minus B, S minus C 90 minus sixty, ठीक है। देखिए इससे आगे अगर हम सॉल्व करते हैं तो ये 90 क्या है और ये क्या है हमारा 30 हो जाएगा, ये भी 30 हो जाएगा, ये भी 30 हो जाएगा, ठीक है। करते क्या है, जैसे अगर आपको पहले से प्रैक्टिस कर रखा है और आइडिया है तो कम टाइम में आप इसको सॉल्व कर सकते हो, नहीं आइडिया है तो 30 को पूरा फैक्टराइज करो, इसको भी इसको भी पूरा एकदम टू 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 करके लिखो, ज़्यादा टाइम लगेगा। नहीं तो बड़े नंबर का भी पेयर आप बना करके आसानी से सॉल्व कर सकते हो। लेकिन जो क्वेश्चन के, जो रूट के अंदर रहेगा उसको उससे ज़्यादा फैक्टराइज करके बाहर निकलना चाहिए, बड़े फॉर्म में नहीं होना चाहिए, नहीं तो उसके भी हाफ एंड मार्क्स कट जाएंगे। जैसे देखिए मैं बताना चाहूँ, इसको थ्री इंटू थर्टी लिख सकते हैं ना, तो थर्टी कितने बन गए, फोर थर्टी बन गए। तो हमें रूट के अंदर कई बार जो सिंप्लीफाई हमने किया है तो आप इस चीज़ को समझ सकते हो कि जो पेयर में होते हैं वो बाहर एक बन के सिंगल बन के आ जाते हैं। जैसे इस दोनों की बात करूं तो ये क्या बन जाएगा हमारा, एक थर्टी बन जाएगा, दो थर्टी यहाँ से मिल गए तो ये भी एक थर्टी बन गया, लेकिन इस थ्री का पेयर नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा इसी तरीके से ऐसे ही रूट के अंदर रह जाएगा, लेकिन अगर ये नाइन होता तो भी बाहर आ जाता, ठीक है। मतलब मैक्सिमम उसको हम सॉल्व करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे, ऐसा ना हो कि कुछ ऐसी चीजें जो हैं वो रह जाए, ठीक है। तो अब यहाँ देखिए ये क्या हो जाएगा हमारा nine hundred root three centimetre square, क्योंकि एरिया जो होता है वो हमेशा उसमें टू डायमेंशन होते हैं, तो स्क्वायर का हम लगाएंगे और यही हमारा फाइनल आंसर होगा, ठीक है। देखिए अब इस क्वेश्चन को एक बार और देखिए आप, जैसे ये क्वेश्चन है हमारा, इस क्वेश्चन में पर्टिकुलर आपको यूज कर दिया कि आप heron's formula का यूज करो बच्चों, दूसरे चीज़ों का यूज मत कर देना। क्यों? क्योंकि आप इसका दूसरे तरीके से भी आप सिंप्लीफाई करके इसके आंसर ला सकते हैं। कैसे? तो देखिए एरिया ऑफ equilateral ट्रायंगल क्या होता है, हमने अभी जस्ट इंट्रो में आज आ, मतलब बताया है आपको कि root three by four A square होता है। क्या होता है? ए स्क्वायर होता है, ठीक है। चलिए ये ए के ऊपर अजीब सा स्क्वायर आ गया, ठीक है। तो root three by four into A square होता है, ऐसा कुछ होता है, ठीक है। अब यहाँ जो था हमारा ए क्या था, ये सिक्सटी था। क्या था बेटा? सिक्सटी था। तो सिक्सटी का स्क्वायर होता कितना है? थर्टी सिक्स हंड्रेड होता है, थर्टी सिक्स हंड्रेड। अब इसको कैंसिल कर दो, नाइन टाइम, नाइन हंड्रेड टाइम में कैंसिल हो जाएगा। ये nine hundred root three सेंटीमीटर स्क्वायर ये भी आ गया। देखिए ऐसे भी हम आंसर ला सकते हैं, लेकिन हमें मेंशन कर दिया है कि नहीं भैया ऐसा मत करो, आप आंसर जो है heron's formula की मदद से ही लाओगे। इंपॉर्टेंट जितना क्वेश्चन समझने से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर मैं heron's formula की बात करूं तो क्वेश्चन जो समझना है वो तो है ही इंपॉर्टेंट, लेकिन इसके सिंप्लीफिकेशन में बच्चों से मिस्टेक होते हैं, तो थोड़ा इस पोर्शन पे ध्यान देना है, इस पे कमांड कर लेना है, फिर इसके नंबर आसानी से आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए हम बढ़ते हैं, ठीक है।